गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा ने एक और धमाल कर दिया है। अमेरिका के यूजीन में हो रहे अट्ठारहवें वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप के जेवलिन थ्रो के फाइनल में उन्होंने सिल्वर मेडल जीतकर देशवासियों को एक और तोहफा दिया है। अपने चौथे प्रयास में अट्ठासी दशमलव वन तीन मीटर दूर भाला फेंक कर उन्होंने यह कामयाबी हासिल की है। तमाम देशवासियों ने इस बात पर खुशी जताते हुए उन्हें शुभकामनाएँ दी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी उन्हें बधाई दी है। वो भारत के पहले मेल एथलीट हैं जिन्होंने वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता है। बेटे की उपलब्धि पर पिता की आँख में आँसू छलक उठे। नीरज ने कहा कि वह अगली बार और प्रयास कर गोल्ड जीतेंगे। नीरज का पहला और पांचवां थ्रो फाउल रहा, लेकिन उन्होंने चौथे प्रयास में अट्ठासी दशमलव एक तीन मीटर दूर भाला फेंक कर इतिहास रच दिया। भारत को वर्ल्ड एथलेटिक्स में अंजू बॉबी जॉर्ज ने 2003 में पेरिस में लंबी कूद में ब्रॉन्ज मेडल दिलाया था। नीरज चोपड़ा ने सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर भाला फेंक कर टोक्यो ओलंपिक 2021 में गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रच दिया था। अभिनव बिंद्रा के बाद किसी विश्व चैंपियनशिप स्तर पर एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक जीतने वाले वह दूसरे भारतीय हैं। मात्र 24 वर्ष के नीरज चोपड़ा को परम विशिष्ट सेवा पदक, विशिष्ट सेवा पदक और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से नवाजा जा चुका है। इस सीजन में नीरज ने लगातार अच्छा प्रदर्शन किया है। उन्होंने दो बार अपना व्यक्तिगत श्रेष्ठ प्रदर्शन किया। गत 14 जून को फिनलैंड में नवासी दशमलव तीन मीटर भाला फेंका और स्टॉकहोम डायमंड लीग में 30 जून को नवासी दशमलव नौ चार मीटर का प्रदर्शन किया। वह 90 मीटर से महज 6 सेंटीमीटर चूक गए। इस दौरान उन्होंने फिनलैंड में छियासी दशमलव छः नौ छः नौ मीटर के साथ खिताब जीता। नीरज चोपड़ा को कामयाबी हासिल करने के लिए काफ़ी त्याग भी करना पड़ा, क्योंकि बिना त्याग के जीवन में कुछ भी संभव नहीं है। सोशल मीडिया से तो वो दूर रहते ही थे, उन्होंने मोबाइल से भी किनारा कर लिया था। मोबाइल को अधिकांश समय स्विच ऑफ ही रखते थे तथा तभी ऑन करते थे जब माता-पिता या पारिवारिक सदस्यों से बात करनी होती थी। टोक्यो ओलंपिक में भाग लेने से पहले नीरज भारतीय क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी की तरह ही काफ़ी लंबे बाल रखते थे। उनका वह हेयर स्टाइल काफ़ी फेमस भी था, लेकिन टोक्यो ओलंपिक के पहले उन्हें अपने बालों की कुर्बानी देनी पड़ी। नीरज नहीं चाहते थे कि उनके लंबे बालों की वजह से उनके जेवलिन थ्रो में थोड़ी सी भी परेशानी आए।
नीरज पानीपत के एक छोटे से गांव खांद्रा के रहने वाले हैं। बचपन में वो काफ़ी भारी भरकम हुआ करते थे और कुर्ता पायजामा पहनते थे, इसलिए सब उन्हें सरपंच कहकर बुलाते थे। बचपन में शरारती भी बहुत थे नीरज। कभी मधुमक्खियों के छत्ते को छेड़ देना तो कभी भैंस की पूंछ खींच कर भाग जाना उनके प्रिय शगल हुआ करते थे। लेकिन एक बार उन्होंने खेल पर ध्यान केंद्रित किया तो कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उनका जीवन, उनकी मेहनत सभी बच्चों के लिए प्रेरणा स्रोत है। Achievers Academy की तरफ से मैं रवि शर्मा भी उन्हें व उनके परिवार को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। आशा है नीरज चोपड़ा की कामयाबी का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और यदि किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी अवश्य करें। धन्यवाद।